बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है, एकदम बढ़िया शेप इसकी आई है। और इसके
Hello friends, welcome back to my channel Deepika and Vanya's world. तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ एक ट्रायंगल शेप के cushion cover. बहुत ही इजी हैं, आप आराम से इन्हें घर पे बना सकते हैं। तो इसके लिए फ्रेंड्स मैं पहले बनाऊँगी फिलर। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे ली अपनी पुरानी बेडशीट। तो इसी से ही मैं cushion cover जो है वो पहले फिलिंग के लिए बनाऊँगी। और यहाँ पे मैंने बेडशीट को चार इक्वल जैसे मैंने इसको चार पार्ट में बांट के और बिछा लिया है, मतलब चार लेयर्स हैं मेरी चादर की। तो इसके अंदर फ्रेंड मेरे चार छोटे वाले cushion cover बन जाएंगे और मैं दो बड़े बना रही हूँ तो वो भी इतने ही मेरे उसमें बन जाएंगे। तो देखिए फ्रेंड, मेरा जो छोटे वाले cushion cover का जो मैं मार्जिन ले रही हूँ वो 20 सेंटीमीटर का ले रही हूँ। मैंने यहाँ पे नीचे इंची टेप से मार्क कर लिया है 20 सेंटीमीटर। बहुत ही इजी होता है cushion cover बनाना। तो देखिए यहाँ पे मैंने जो 20 पे मार्क लगाया था और स्टार्टिंग से मैंने अपनी बेडशीट का कपड़ा लिया और मैंने उसी वाली लाइन पे रख दिया, तो ये उसका हाफ हो गया, मतलब ये 10 सेंटीमीटर रह गया है नीचे जितना है। और अब हमें ऊपर की तरफ कॉर्नर से 20 सेंटीमीटर जहाँ पे भी आता है फ्रेंड्स वहाँ पे ले जाके यहाँ पे इसको मार्क कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे मैंने ये 20 सेंटीमीटर मार्क कर लिया है। और अच्छे से आप किसी की भी हेल्प से अच्छे से पहले इसको मार्जिन कर लीजिए, उसके बाद कट करिए। आप चाहें तो स्केल से कट कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट भी कट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही आराम से मेरे यहाँ पे दो फिलर जो हैं वो बनके तैयार हो जाएंगे, क्योंकि मेरी बेडशीट जो है वो मैंने 4 लेयर्स में यहाँ पे रखी हुई थी। तो देखिए यहाँ पे मैंने जो इस कॉर्नर से कट किया है तो यहाँ पे मेरे दो cushion cover जो हैं वो फिलर बनके तैयार हो गए हैं। और फ्रेंड्स मेरे बेडशीट नीचे की तरफ से एक तरफ से जुड़ी हुई थी, तो देखिए बस मुझे यहाँ पे दो ही जगह यहाँ पे स्टिचिंग करनी है और मेरा जो फिलर है वो बिल्कुल रेडी हो जाएगा। तो ये मेरा 20 सेंटीमीटर के cushion cover जो है उसके लिए मैं इसको फिलर तैयार कर रही हूँ। तो नीचे से ये स्टिच है और बस बाकी दो साइड में मैं इसको यहाँ पे अच्छे से स्टिच कर दूँगी। सेम ऐसे ही फ्रेंड मैंने दूसरा कोना भी लिया, उसको भी 20 सेंटीमीटर मार्क करके और इस तरीके से कॉर्नर कट कर लिया। इसके बाद फ्रेंड मैंने जब अपने दोनों कॉर्नर से कट करके तो बीच में मेरा एक और ये देखिए बचा हुआ है कपड़ा, तो इसमें मेरे दो बड़े cushion cover बन जाएंगे। तो ये मैं 30 सेंटीमीटर के इसको सही से मार्क कर रही हूँ और इसको मैं अब कर लूँगी कट। तो ये मेरे दो ही cushion cover बन पाएंगे। तो यहाँ पे देखिए बस कुछ नहीं करा, मार्क कर लिया और कॉर्नर को कट करके मैंने यहाँ पे निकाल लिया। तो ये भी मेरा दोनों फिलर जो है वो यहाँ पे रेडी हो जाएंगे।
तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे जो ये इस तरीके से ट्रायंगल शेप का जो cushion cover ये कट करे हैं, तो ये एक साइड से बंद है और मैं इसको दोनों तरफ से सिल लूँगी और इसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस छोड़ दूंगी कॉर्नर पे आगे कि मैं इसके अंदर जो है वो कोई भी रुई या फिर फाइबर जो भी अवेलेबल होगा वो मैं इसके अंदर फिल कर दूंगी। तो बहुत ही इजी है इसको बनाना, बस मैं इसको दो साइड से स्टिच कर दूंगी और उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने ये स्टिच करके बहुत थोड़ा सा यहाँ पे ये इसको ओपन छोड़ दिया है जिससे कि मैं इसको फिल कर सकूँ और यहीं से मैं इसको सीधा भी कर दूँगी, उसके बाद मैं इसके अंदर फिलिंग करूँगी।
तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैंने अपनी सारे जितने भी कवर थे वो मैंने स्टिच कर लिए हैं और जो मैंने यहाँ से थोड़ा सा एरिया जो ओपन छोड़ा था वहीं से हम इसको डाल करके सीधा कर लेंगे और इसके बाद ही हम इसके अंदर फाइबर या कॉटन जो भी आपके पास हो वो आप इसके अंदर फिल करके और अपना फिलर जो है वो तैयार कर सकते हैं। तो देखिए मैंने इसको सीधा कर दिया है अच्छी तरीके से, इसके कॉर्नर्स को निकाल के और ऐसे करके देखिए ये बन गया। और जो हमने ये वाला हिस्सा जो छोड़ा था यहीं से हम फिलिंग करके और इसको अंदर से हाथ से ही स्टिच कर देंगे। सेम ऐसे ही फ्रेंड्स मैंने अपना जो बड़ा वाला है वो भी मैंने यहाँ पे रेडी कर लिया है। अभी ये उल्टा है और इसको भी मैं सेम ऐसे ही जो मैंने थोड़ी सी जगह यहाँ पे छोड़ी थी उसी से ही मैं इसको सीधा कर लूँगी और इसके बाद भी इसमें मैं फिलिंग कर लूँगी।
इसके बाद फ्रेंड्स अगर आप लोगों के घर पे ही फाइबर या कॉटन है तो आप इसको इस तरीके से कोम से खींचते जाएंगे तो आपकी जो फाइबर है वो अच्छे से और फ्लफ़ी हो जाएगी। पुरानी फाइबर थोड़ी सी ठोस हो जाती है। तो मैं सब में मैंने फिल कर दिए हैं कॉटन और थोड़ी सी फिलिंग के लिए मैंने फाइबर का भी यूज़ किया है। तो अब देखिए इसको बस आपको अंदर की तरफ बंद करके इस तरीके से इसको स्टिच कर देना है। बहुत ही ईजी है और यहाँ पे हमारे फिलर जो हैं वो बन के तैयार हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स फिलर हमारे रेडी हो गए हैं। अब बारी आती है cushion cover बनाने की। तो यहाँ पे मैंने ये मेरे पास फैब्रिक था पुराना ही रखा हुआ, तो इसके मैं बना रही हूँ छोटे वाले के कवर। तो ये देखिए मैंने इसको पूरा 20 सेंटीमीटर ही कट कर लिया है। सेम वैसे ही इसको भी कट करना है। ये फ्रंट वाला हिस्सा है जो मैं कट कर रही हूँ, इसको मैंने हाफ कर दिया है और वही सेम वैसे ही कॉर्नर से नीचे से ऊपर की तरफ 20 सेंटीमीटर ले जाते हुए इसको मार्क कर लेंगे तो हमारे जो फ्रंट साइड की जो कटिंग है वो हो जाएगी। तो देखिए नीचे का जो मेरा आ रहा है मार्जिन वो है 10 सेंटीमीटर। अब कॉर्नर से मैं ऊपर की तरफ रखते हुए रख दूंगी और मुझे मार्जिन करना है 20 सेंटीमीटर, क्योंकि मैं जो कुशन बना रही हूँ वो है 20 सेंटीमीटर का। तो देखिए यहाँ पे मैंने मार्जिन कर लिया है। अब मैं इसे कर लूँगी कट।
तो इसको मैं कट करके फ्रेंड्स इसके बाद मैं इसका अस्तर का भी कपड़ा कट कर लूँगी जो कि मुझे आगे वाले हिस्से पे लगाना है। सेम इतना ही करना है, 20 सेंटीमीटर का ही कट, लेकिन जो हम इसका बैक जो पीछे के साइड हम कपड़ा लगाएंगे वो हमें 20 की जगह 22 सेंटीमीटर का ट्रायंगल कट करना है। तो यहाँ पे देखिए ये मैंने 22 का कट किया था और इसको मैं बीच में से हाफ कट कर रही हूँ, क्योंकि अब मैं आपको बताऊँगी कि जो हम पीछे वाला कपड़ा इसका रखेंगे उसको किस तरीके से रख के हम स्टिच करेंगे और किस तरीके से हम अपना फिलर अंदर डाल सकते हैं। तो ये मैंने 2-2 इंच थोड़ा सा ज़्यादा लेकर के कट किया है फ्रेंड्स, 20 सेंटीमीटर नहीं लेना है वरना आपका कपड़ा थोड़ा छोटा पड़ जाएगा बैक साइड में। तो ये देखिए मेरे दो पार्ट्स कट हो गए हैं जो कि मैंने बैक के लिए कट करे हैं। तो अब मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके से आपको इसे स्टिच करना है। तो ये है मेरा फ्रंट वाला कपड़ा जो कि मेरा आगे रहेगा और इसके बाद मैंने सेम इतना ही बड़ा इसका जो है वो अस्तर वाला कपड़ा भी कट कर लिया है। और अस्तर लगाने का भी फ्रेंड बहुत ही इजी आसान तरीका मैं अभी आप लोगों को बताऊंगी। तो देखिए इस तरीके से आपको अस्तर लगा के स्टिच कर देना है। उसके बाद जो हम बैक वाला जो एरिया है उसको हम देखिए कुछ इस तरीके से यहाँ पे रखेंगे, दोनों साइड से ऐसे ही रखेंगे और बीच में से जो हमने कट किया है वो रहेगा ओपन, जहाँ से कि हम अपना फिलर अंदर डाल सकें। तो और बाकी तीनों तरफ से हम इसको स्टिच कर देंगे और हमारा cushion cover यहाँ पे रेडी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स स्टिचिंग स्टार्ट करने से पहले मैं करती हूँ प्रेस, क्योंकि बहुत ही आसान हो जाता है स्टिचिंग करना और जितने भी सिमटे वगैरह होते हैं वो अच्छे से निकल जाते हैं। तो यहाँ पे मैं अस्तर के कपड़े को अच्छे से यहाँ पे कर रही हूँ आयन। और उसके बाद फ्रेंड इसको क्या करना है, जो अस्तर हमने जिसके साथ आपको जोड़ना है तो झोल ना आ जाए इसके लिए भी बहुत ही अच्छा एक तरीका है। तो आप क्या करेंगे, हल्का सा कोई भी ऑल पिन आती है कपड़े में लगाने वाली, उससे आप अपना आगे का कपड़ा और जो अस्तर का कपड़ा है उसको हल्का सा कच्चा कर लीजिए। देखिए मैंने यहाँ पे पूरे में ऑल पिन्स लगाई हुई हैं और इससे बिल्कुल भी कपड़े में झोल नहीं आएगा। आप चाहें तो कच्चा भी कर सकते हैं इसको। तो देखिए यहाँ पे बस अस्तर के साथ इसे स्टिच करते जाएंगे और जो ऑल पिन्स हमने लगाई हैं उसको रिमूव करते जाएंगे। तो इस तरीके से अगर आप करेंगे फ्रेंड्स तो आपकी जो स्टिचिंग है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होगी, एकदम फिनिशिंग के साथ होगी। मैं जब भी कोई भी अगर स्टिचिंग करती हूँ तो कोशिश करती हूँ ज़्यादा से ज़्यादा कई बार इसको मार्जिन करती हूँ कि मेरी कटिंग सही है या नहीं है और कहीं झोल नहीं आता है। तो बहुत ही अच्छे से फिनिशिंग से इस तरीके से आप काम कर सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे पूरा जो अस्तर का कपड़ा था उसको स्टिच कर लिया है। और इसके बाद फ्रेंड्स आपको जब ये अस्तर वाला जुड़ जाए तो मैंने एक आपको तरीका बताया कि आपको ट्रायंगल को बीच में से कट करके दो पार्ट में डिवाइड कर लेना है। इसके बाद जो दूसरा तरीका है उसमें आपको क्या करना है, अस्तर के साथ हमने देखिए इसको जोड़ के रख लिया है एक पार्ट को, और इसका जो बैक साइड में मुझे लगाना है उसको मैं देखिए किस तरीके से काटूंगी। अब हमें इसे लंबा ना काट के इसको चौकोर बेड़ा बेड़ा काट करना है। देखिए कुछ इस तरीके से इसको कट करना है, मतलब ऊपर थोड़ा सा हिस्सा और नीचे।
तो हम इसको कट करेंगे तो इसके लिए भी हमें एक एक इंच जो हमें कपड़ा कट करना है वो थोड़ा ज़्यादा कट करेंगे, वरना आपका ये जो कपड़ा है वो जब पीछे आप ज्वाइंट करेंगे तो ये कम हो जाएगा। तो देखिए कुछ इस तरीके से इसे ओपन करेंगे। बस कुछ भी नहीं है फ्रेंड्स, इसको सिंपली आप स्टिच कर लीजिए बैक साइड में। जो जितना भी सीधा वाला पार्ट है वो अंदर रहेगा और उल्टा वाला पार्ट ऊपर रहेगा।
तो यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए मैंने ये पूरा कवर जो है अपना सिल लिया है और बैक साइड में मैंने इस तरीके से इसमें कट दिया है। तो अब मैं इसे कर लेती हूँ सीधा और उसके बाद मैं आपको इसको दिखाती हूँ। बहुत ही इजी है इसको बनाना, थोड़ा सा बस साइजेस का आप ध्यान रखें कि आपको कितना इसका जो लंबाई और चौड़ाई लेनी है बस, और आप किसी भी साइज़ के इजीली बिल्कुल ट्रायंगल शेप के अपने कुशन्स जो हैं वो बना सकते हैं। बहुत ही इजी हैं और देखने में भी फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा सुंदर भी लगते हैं। ये थोड़े से अलग होते हैं, मार्केट के अंदर मिल जाते हैं ट्रायंगल्स के, लेकिन बट अगर आप अलग से कवर वगैरह इसके परचेज करने जाएंगे तो आपको नहीं मिलेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसको कर दिया है सीधा और बहुत ही अच्छा लग रहा है ये। और इसके बाद मैं इसको आपको डाल के दिखाती हूँ।